आज की यह वीडियो बीए बीएससी बीकॉम के सेकेंड सेमेस्टर वाले स्टूडेंट के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में बात करेंगे co-curricular यानी कि अनिवार्य प्रश्न पत्र के एमसीक्यू टाइप के most important question and answer के बारे में, जो आपको सेकेंड सेमेस्टर में co-curricular यानी कि अनिवार्य प्रश्न पत्र की परीक्षा देनी है, उसको इंग्लिश में बोलते हैं First Aid And Health. क्या बोलते हैं? First Aid And Health, और हिंदी में बोलते हैं प्राथमिक चिकित्सा एवं स्वास्थ्य। ठीक है, तो ध्यान रखेंगे ये प्रश्न पत्र आपका अनिवार्य है, इसकी परीक्षा सभी छात्रों को देनी ही देनी होती है, अब चाहे बी को, चाहे बीएससी को, चाहे बीकॉम के हो या फिर बीएससी एजी को हो। तो चलिए आते हैं क्वेश्चन आंसर पे, एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चन आते हैं, आप सभी को मालूम ही है। चलिए आज की इस वीडियो का सबसे पहला प्रश्न है कि कम चेतना वाले पीड़ित पर क्या लागू होता है। तो आपको बताना है कम चेतना वाले पीड़ित पर क्या लागू होता है इन ऑप्शनों में से। तो सही जवाब इसको आपको बताना रहेगा, यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन आपको पढ़ लेना है। तो जो कम चेतना वाले पीड़ित जो पेशेंट होते हैं उन पर लागू होता है, पीड़ित अभी भी बोलने में सक्षम है। लेकिन कम चेतना वाले जो पेशेंट होते हैं वो बोलने में सक्षम होते हैं, परफेक्ट होते हैं, इसलिए सही जवाब इसका हो जाएगा अ नंबर। ठीक है, और बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है, आपको कंप्लीट वीडियो ज़रूर देखनी चाहिए। मैं आपको फिर से बोल रहा हूँ, अगर आप पूरा देखेंगे तो आपको बहुत सारी जानकारियाँ मिलेंगी। ठीक है, और बहुत ही आपके एग्जाम में आपको हेल्प मिलेगी। और साथ साथ मैं आपको एक ज़बरदस्त ट्रिक भी बताने वाला हूँ कि परीक्षा में कम तैयारी करके भी आप लोग अच्छे खासे कैसे नंबर ला सकते हैं। ठीक है, तो वो ट्रिक और टिप्स बहुत ही हंड्रेड परसेंट वर्किंग है, हज़ारों स्टूडेंट ने उसको अपनाया है और सफल होकर आए। आप भी अपनाइए, आप भी पास हो जाइए। ठीक है, अगला प्रश्न है कि आप नस से खून बहने की पहचान कैसे कर सकते हैं। जैसे कि आपके बॉडी में कहीं नस से ब्लड बहने लगा है तो आप पहचान करेंगे कैसे। तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, घाव फिर रक्त समान रूप से बहता है जब नस से ब्लड निकलता है तो। ठीक है, या नस पे कोई समस्या हो जाती है या फिर कहीं फ्रैक्चर हो जाता है, फिर कुछ लग जाता है, तो उस उसमें होता ये है कि घाव फिर रक्त जो है ब्लड है वो एक मतलब कि समान रूप में निकलता है। अगला प्रश्न है कि आप आपातकालीन यानी कि इमरजेंसी पट्टी की पट्टियों के अंत में गांठ कहाँ लगाते हैं। पट्टियाँ जब आप डॉक्टर के पास जाते हैं तो आपका कहीं मान लीजिए टूट जाता है, फिर कहीं आपका एक्सीडेंट हो जाता है, ब्लड निकलने रहता है, तो वहाँ पर आपको मलहम रख के पट्टी बांध देते हैं ताकि वो मलहम हटे ना। ठीक है, तो वही पट्टी है, ठीक है, जो डॉक्टर लोग बांधते हैं। ठीक है, तो वही क्वेश्चन कह रहा है कि जो पट्टी है बांधने के बाद वो गांठ कहाँ पर लगाते हैं। तो ध्यान रखेंगे गांठ जो लगाया जाता है वो स्पष्ट रूप से घाव से थोड़ा दूर लगाया जाता है ताकि घाव पे दर्द ना बना रहे। ठीक है, जहाँ पर तो इसका फिलहाल जो सही जवाब हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा, सही जवाब सा होगा, स्पष्ट रूप से घाव से दूर। अगला कि नीचे बताई गई चीज़ों की डायन से झटका लग सकता है किस चीज़ से। तो ध्यान रखेंगे सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा, दिल का दौरा। तो डायन से झटका लग सकता है, दिल के दौरा हो सकता है। ठीक है, दिल के दौरा बीमारी जो बोलते हैं ना, बहुत सारे लोगों को बीमारी हो जाती है, दिल का दौरा पड़ने लगता है। ठीक है, अगला प्रश्न है कि यात्रा में शौक लगने पर क्या करना चाहिए? अचानक से कोई आप एक्साइटमेंट वाली बात कह दे या फिर कोई दुखी वाली बात कर दे, बहुत ही बहुत अनहोनी वाली कोई बात कर देता तो शौक लगता है, ठीक है। तो यात्रा समय आप कहीं जा रहे हैं या फिर आ रहे हैं तो आपको कोई ऐसी बात कह दे तो आपको क्या करना चाहिए? तो आपको ध्यान रखना है, पानी पीने के लिए कुछ ना दे, ध्यान रखेंगे, पीने के लिए कुछ ना दे, यात्री को फिर से अस्वस्थ करें और चिकित्सा सहायता दें अगर मान लीजिए शौक लगता है तो उसको। अगला कि छोटे कट के लिए आप क्या करते हैं? जहाँ पर मान लीजिए किसी चीज़ से छोटा कट लगा, ब्लड निकलने लगा है या फिर ब्लड का थोड़ा, ठीक है, दिखने लगा कि हाँ ब्लड निकलने वाला है, तो ऐसा जब फील हो तो सबसे पहले आपको ध्यान रखना है, ठीक है। छः नंबर प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, साबुन और पानी से धोएँ, एक छोटी पट्टी के साथ कवर करें, ठीक है, यदि आपको छोटा सा कट लगता है तो। अगला प्रश्न है कि सीपीआर प्रक्रिया में क्या शामिल है? तो सीपीआर एक प्रक्रिया होती है जिसमें शामिल है केवल बचाव श्वास और केवल छाती का संपीड़न, बचाव श्वास और छाती संपीड़न। तो कुल मिला के इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा, केवल बचाव श्वास और केवल छाती का संपीड़न, ये शामिल है। हालांकि क्वेश्चन इंपॉर्टेंट नहीं, आप इग्नोर भी कर सकते हैं, क्वेश्चन है तो मैंने बता दिया उत्तर, ठीक है। अगला है कि रक्त परिसंचरण किसके कारण रुक सकता है? तो रक्त परिसंचरण जो रक्त बहता है आपके बॉडी में, उसका जो ठीक है परिसंचरण है वो किस वजह से रुक सकता है? तो ध्यान रखेंगे वो रुक सकता है दिल का जब दौरा पड़ता है तब रुक जाता है, सही जवाब आ हो जाएगा। अगला कि अगर किसी को अचानक गंभीर रूप से खून बहने लगे तो आप क्या करते हैं? अगर मान लीजिए किसी को अचानक से ब्लड निकलने लगे तो सबसे पहले आपको घाव पर दबाव बनाना चाहिए, यानी कि घाव को तुरंत दबा लेना चाहिए ताकि ब्लड का सर्कुलेशन फास्ट ना हो और ब्लड निकले ना। अगला प्रश्न है कि हाई तो ठीक है, हाइपोथर्मिया के लक्षण क्या हैं? तो हाइपोथर्मिया एक बीमारी है जिसके लक्षण हैं, ध्यान रखेंगे ठंडा, ठीक है, आपको थका फील होगा, काप कपने लगेंगे, असामान्य रूप से अभिनय करना, ठीक है, ये सब हैं हाइपोथर्मिया के लक्षण, ठीक है, थका हुआ कांपना, ये सब होते हैं। अगला है कि सीपीआर के प्रत्येक चक्र के लिए आपको कितने कंप्रेसर और सांस लेने चाहिए? तो ध्यान रखेंगे इसका सही जवाब हो जाएगा सा नंबर पंद्रह संपीड़न और दो श्वास, ठीक है। तो सही जवाब आपको बता ही चुका हूँ, सा नंबर पंद्रह संपीड़न दो श्वास हो जाएगा। संपीड़न का मतलब होता है किसी भी चीज़ में मतलब कि चारों तरफ से दाब लगता है और दाब लगने के बाद जब तक वो छोटी ना हो जाए, ठीक है, उसको संपीड़न कहा जाता है, और दो श्वास, ठीक है, आप इस श्वास तो जानते ही हैं। अगला क्वेश्चन है कि एनाफिलेक्टिक शॉक का क्या कारण है? तो एनाफिलेक्टिक शॉक जो लगता है उसका जो कारण है वो है, ठीक है, ध्यान रखेंगे, कीट का डंक या मकड़ी का काटने के समान होता है, इसके कारण होता है, ठीक है। एनाफिलेक्टिक शॉक जो है ये कीट और डंक या मकड़ी के काटने से कारण होता है, ध्यान रखेंगे, पाँच नंबर सही जवाब होगा। अगला कि थर्ड डिग्री बर्न के लक्षण क्या हैं? तो थर्ड डिग्री बर्न का लक्षण का मतलब हो गया जली हुई त्वचा, कोई दर्द नहीं, मतलब कि मतलब कि आप लोग जब जल जाते हैं थर्ड डिग्री से, ठीक है, तो वहाँ पर आपको जली हुई त्वचा, जब आप बॉडी आपकी जल जाती है, त्वचा जल जाती है और कोई दर्द नहीं होता, मतलब जब भाई अचानक से कोई चीज़ जल जाएगी, ठीक है, बॉडी में, तो कोई दर्द उस समय नहीं होगा, ठीक है, ये ध्यान रखेंगे, बाद में होता है। अगला कि गंभीर रक्तस्राव के लिए आपको सबसे पहले क्या करना चाहिए? अच्छा, भारी मात्रा में अगर ब्लड बहने लगा तो सबसे पहले आपको क्या करना चाहिए? तो ध्यान रखेंगे उसके लिए आपको सबसे पहले करना चाहिए साफ कपड़े या हाथ से सीधा दबाना चाहिए, ठीक है, बा नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि एक केबिन अटेंडेंट के रूप में डायन ऑफ फर्स्ट एंड ड्यूटी आपके लिए सर्वोच्च प्राथमिकता है कौन इसमें से? तो सही जवाब पंद्रह नंबर का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा, ठीक है, खतरे से अवगत रहें, सही जवाब सा होगा। अगला है कि किसी यात्री को उपचार प्रदान करते समय रूट आपातकालीन परिवहन तकनीकी का मुख्य उद्देश्य क्या है? ठीक है, जो आप ट्रेवल करते हैं बस से तो उसका मुख्य उद्देश्य क्या होता है आपको बताना है, तो ध्यान रखेंगे सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, यात्री को स्थान, ठीक है, स्थानांतरित करने के लिए इसका मुख्य उद्देश्य है। अगला है कि रोगी यानी कोई पेशेंट है कि स्थिति की जांच करते समय आपकी पहली कार्यवाही क्या होती है? तो सबसे पहले कार्यवाही यही होती है, ध्यान रखेंगे कि पीड़ित से बात करें और उसके कंधे हिलाएं, सही जवाब सा होगा। अगला कि हेमलिच प्रक्रिया का मुख्य उद्देश्य क्या है? एक हेमलिच प्रक्रिया है, इसका जो उद्देश्य होता है वो पीड़ितों के वायु मार्ग में यानी कि जहाँ पे वो सांस लेते हैं रुकावट को दूर करने के लिए, ठीक है, इसका मुख्य प्रक्रिया यही होती है हेमलिच की, ठीक है, यही उद्देश्य है। अगला कि मानव शरीर द्वारा उत्पादित कार्बनिक एसिड डाई, ठीक है, कार्बन कार्बनिक एसिड डाई डाइऑक्साइड सी के साथ क्या होता है? तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा, ठीक है, यह रक्त और श्वास प्रणाली के माध्यम से समाप्त हो जाता है, सही जवाब सा होगा। अगला कि एक व्यक्ति को बेहोशी की एक छोटी अवधि बेहोशी से बचने के लिए आपको क्या, आप क्या कर सकते हैं? तो ध्यान रखेंगे आप कर सकते हैं ताज़ी हवा दे सकते हैं, पीड़ित को लेटने दें और पीड़ित को अस्वस्थ मतलब कि उसको समस्या है तो उसको मतलब कुल मिला के उसको ताज़ी हवा दें और पीड़ित को लेटा दें, ठीक है, ध्यान रखेंगे, सही जवाब सा होगा। अगला कि सेकेंड डिग्री बर्न का, का सबसे अच्छा इलाज क्या है? तो अभी आपने जाना था थर्ड डिग्री बर्न के बारे में, अब जान लीजिए सेकेंड डिग्री बर्न के बारे में। तो सेकेंड डिग्री बर्न में होता यह है कि आपका सबसे अच्छा जो इलाज है वो पानी है, सही जवाब बा हो जाएगा। अगला कि आप सांस ले लेने की जांच कैसे करते हैं? तो सांस लेने की जो जांच है वो देखें, सुनें और महसूस करें, ऐसे ही की जाती है, द नंबर सही जवाब होगा। अगला कि एक नक्सीर को रोका जा सकता है, तो एक नक्सीर को रोका जा सकता है नाक में कुछ रुई, नाक में कुछ रुई डालना, इसके माध्यम मतलब कि नाक में कुछ रुई डालेंगे तो रुक जाएगा। नक्सीर जो आप लोग वो बचपन में जिसको नाभा बोलते हैं, ठीक है, ठीक, ठीक है, बोलते नहीं, नाभा फूट गया है तो ब्लड निकलने लगता है नाक से।
वही होता है। अगला कि केबिन अटेंडेंट के रूप में आपके लिए नीचे दिए गए प्राथमिक चिकित्सा कर्तव्यों में से कौन सा सर्वोच्च प्राथमिकता है, किस चीज़ की? तो इस प्रश्न का सही जवाब बताना आपको। सही जवाब फ़िलहाल इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, खतरे से अवगत रहें, यानी कि जो चीज़ आपको खतरा पहुंचा सकती हैं उनसे आप लोग अलर्ट रहें। अगला कि किसी मरीज की स्थिति की जांच करते समय आपकी पहली कार्यवाही क्या होनी चाहिए? तो कोई पेशेंट अगर आप जांच कर रहे हैं तो सबसे पहली जो आपको प्रक्रिया होनी चाहिए या आपकी कार्यवाही होनी चाहिए वो होनी चाहिए पीड़ित से बात करें और उसके कंधे को हिलाएं, यही होता है, ठीक है। सा नंबर सही जवाब। ए ई डी के साथ इलाज करते समय सही प्रक्रिया कौन सी इन ऑप्शनों में से? तो ए ई डी के साथ इलाज करते समय जो सबसे बढ़िया प्रक्रिया है वो है सहायता के लिए कॉल करें, ठीक है, ए ई डी चालू करें और ए ई डी द्वारा दिए गए निर्देशों का पालन करें, ठीक है, यही आपको करना चाहिए। सही जवाब बा होगा। अगला है कि कवर बैंडेज के लिए क्या आवश्यकताएं हैं? तो कवर बैंडेज के लिए जो आवश्यकताएं हैं वो है छोटा होना चाहिए, ठीक है, जो बैंडेज होता है छोटा होना चाहिए, कवर बैंडेज, सही जवाब सा होगा। अगला है कि जब किसी यात्री की सांस नहीं चल रही होती तो क्या करना चाहिए? तो जब किसी मान लीजिए कोई मान लीजिए जब कहीं ट्रेवल कर रहे हैं और अचानक से किसी की सांस नहीं चल रही है तो आपको सबसे पहले करना है तुरंत सी पी आर शुरू कर दें, ठीक है, ध्यान रखेंगे, सही जवाब आ नंबर हो जाएगा। तो सी पी आर का मतलब होता है कि तीस बार दाब लगाएं, मतलब कि दबाव दें, सांस क्यों नहीं चल रही उसको दबाएं, ठीक है, यहाँ पर आगे जहाँ से, ठीक है, छाती से, उसके बाद दो बार सांस लेने के लिए बोले, ठीक है, जब वो एक्टिव हो जाए तो, ठीक है, तो इसे बोलते हैं सी पी आर। ओके, अगला है कि हेमलिच प्रक्रिया का उद्देश्य क्या है? तो हेमलिच जो एक प्रक्रिया है इसका उद्देश्य होता है पीड़ितों यानी कि जो पेशेंट होते हैं उनके वायु मार्ग में रुकावट को दूर करने के लिए होती है। सही जवाब इसका हो जाएगा बारह नंबर। अगला है कि आप धमनी रक्तस्राव को कैसे पहचान सकते हैं? तो आप धमनी रक्तस्राव को जो पहचान सकते हैं उसका पहचानने का तरीका है घाव से रक्त का प्रवाह तेजी के साथ होता है, ठीक है, तो उसका मतलब होता है कि धमनी से रक्त का, ठीक है, रक्त बह रहा है, स्राव हो रहा है। चार नंबर सही जवाब होगा। अगला कि सूचीबद्ध करें कि ठीक है, फर्स्ट का, ठीक है, फास्ट का क्या अर्थ है? तो फास्ट का जो अर्थ है इन ऑप्शन में से ध्यान रखेंगे, इकतीस का हो जाएगा सही नंबर आ, चेहरा, हथियार, भाषण एवं समय, सही जवाब आ होगा। अगला कि सीपीआर के प्रत्येक चक्र के लिए आपको कितने संपीड़न का श्वास लेना चाहिए? तो सीपीआर के प्रत्येक चक्र के लिए आपको ध्यान रखना है, ठीक है, पंद्रह संपीड़न और एक श्वास जरूर, सॉरी तीस संपीड़न और दो श्वास लेना है, ठीक है, दो सांस लेना है, तीस संपीड़न करना है, तब कि दबाव लगाना है, ठीक है, और दो सांस लेना है दो बार, ठीक है। अगला है कि एक यात्री को मधुमक्खी ने काट लिया है, डंक अभी भी त्वचा के नीचे है और एनाफिलेक्टिक सदमे को रोकने के लिए इसे का हटाने की ज़रूरत है, इसके बाद क्या करेंगे? तो ध्यान रखेंगे इसके बाद आपको करना जो है पॉइंट वो करना है कि स्टे, ठीक है, स्टे रॉयल चिमटी की एक जोड़ी का उपयोग करके स्टिंगर को हटा दें, यही होता है। हालांकि क्वेश्चन इंपॉर्टेंट नहीं, बहुत कम उम्मीद है आने की, इग्नोर कर सकते हैं।
अगला कि वह व्यक्ति को पीनट बटर पे एलर्जी है और वह एनाफिलेक्टिक सदमे में जा रहा है, इसके बाद क्या करेंगे आप? तो ध्यान रखेंगे, इसके बाद आपको करना जो है बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। सही जवाब इसका हो जाएगा सौ नंबर, चिकित्सीय व्यवस्था करें, मतलब कि आप आप डॉक्टर के पास जाएं, चिकित्सीय व्यवस्था करें, ट्रीटमेंट करें उसका। अगला क्वेश्चन है कि ए बी सी का क्या अर्थ है? तो ए बी सी का जो अर्थ है इन ऑप्शन में से वो है एयरवे, ठीक है, ब्रीदिंग, सर्कुलेशन, ये सभी ए बी सी का अर्थ है, इसलिए सही जवाब दा होगा। अगला कि एक वयस्क पर छाती को संकुचित, ठीक है, संकुचित करते समय हम छाती को दबाते हैं कितने सेंटीमीटर? तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा, ठीक है, चार से पाँच सेंटीमीटर। अगला प्रश्न है कि बेहोश हताहत से निपटने के दौरान जांच करनी चाहिए सामान्य श्वास के लिए सेकेंड की, सामान्य श्वास के लिए अधिकतम दो सेकेंड की, या फिर सामान्य श्वास के लिए अधिकतम पाँच सेकेंड की, ठीक है, कि तो अधिकतम कितने सेकेंड की करनी चाहिए? तो ध्यान रखेंगे इसका जो सही जवाब हो जाएगा, बहुत ही प्रमुख प्रश्न है भी आपके एग्जाम के लिए। तो सैंतीस नंबर जो प्रश्न इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा, सामान्य श्वास के लिए अधिकतम दस सेकेंड होना चाहिए, ठीक है, ध्यान रखेंगे सही जवाब हो जाएगा सा नंबर। अगला है कि डॉट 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 नाड़ी होना मेडिकल शौक का संकेत है, तो यहाँ पर भरा जाएगा तेजी से नाड़ी होना मेडिकल शौक का संकेत है, सही जवाब इसका हो जाएगा ब नंबर। अगला कि डॉट क्या है, तो ध्यान रखेंगे जो डॉट है वो तरल या गैस से जलना है, इसको बोलते हैं डॉट, सही जवाब हो जाएगा आ नंबर, ठीक है। अगला है कि जब कोई हाथ जोड़ता है तो आप क्या करते हैं? तो सिंपल सी बात है, जब आप कोई हाथ जोड़ता है, ठीक है, तो आप हाथ को गोफन में रखें, मतलब कि नीचे को दबा के, ठीक है, ऐसे आप भी हाथ, ठीक है, उसके सामने पेश करें, हाथ को गोफन में रखें। अगला प्रश्न है कि पाँव को ज़बरदस्ती नहीं मोड़ना चाहिए, जवाब हो जाएगा पाँव को ज़बरदस्ती नहीं मोड़ना चाहिए। पद्मासन जब कोई एक्सरसाइज या योगा कर रहा है पद्मासन में है तो ये प्रक्रिया नहीं करनी चाहिए। अगला है कि गाली then, देने वाला बदलने का वादा करता है, तो गाली देने वाला जो होता है बदलने का वादा करता है, तो कौन सी चीज़ को बदलने का वादा करता है? तो बयालीस नंबर जो प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा सा नंबर, हनीमून चरण का सही जवाब सा होगा। अगला है कि पीड़ित का मानना है कि दुर्व्यवहार करने वाला बदल जाएगा, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट नहीं है, बयालीस नंबर इग्नोर कर दीजिएगा, ठीक है। इसको पीड़ित का मानना है कि दुर्व्यवहार करने वाला बदल जाएगा, तनाव निर्माण चरण में या फिर हनीमून चरण में या फिर उपयुक्त में से सभी में, फिर घटना विस्फोटक विस्फोटक चरण में चरण में, तो ध्यान रखेंगे सही जवाब इसका हो जाएगा सा नंबर, ठीक है, हनीमून चरण में बदल जाएगा, सा नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि पीड़ित तेज है, मतलब पीड़ित तेज है और दुर्व्यवहार करने वाले को परेशान नहीं करने की कोशिश करता है, तो वो कौन से चरण में आता है? तो ये आता है तनाव निर्माण चरण में, सही जवाब आ होगा। अगला है दुर्व्यवहार करने वाला खेद और दोषी महसूस करता है क्या? तो दुर्व्यवहार करने वाला खेद और दोषी जो महसूस करता है वो है हनीमून चरण, सही जवाब सा होगा।
अगला प्रश्न है कि दुर्व्यवहार करने वाला का मिजाज बदल जाता है और वह बहुत अप्रत्याशित होता है किस चरण में? तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर हाँ, तनाव निर्माण चरण में। अगला एक दुर्व्यवहार करने वाला शारीरिक या मौखिक रूप से पीड़ित पर हमला करता है कौन से चरण में? तो सैंतालीस का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा, घटना विस्फोटक चरण में, बा नंबर सही जवाब होगा। अगला की गाली देने वाला इस बात पर जोर देता है कि पीड़ित से कितना प्यार करते हैं, ठीक है, तो सही जवाब अड़तालीस नंबर का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा, हनीमून चरण में, ठीक है। अगला के दुर्व्यवहार करने वाला आ, लगातार पीड़ित की आलोचना करता है, किस चरण में होते हैं ये, ठीक है, तो ध्यान रखेंगे दुर्व्यवहार करने वाला लगातार पीड़ित जो है आलोचना करता है, और ये जो आता है ध्यान रखेंगे जिस चरण में आता है वो चरण का नाम है तनाव निर्माण चरण, सही जवाब आ होगा। अगला कि कर्ण फेर पंप से इसको बोलते हैं, इसमें प्रभावित होने वाली ग्रंथि कौन सी है? तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा, उसका नाम है पैरोटिड ग्रंथि, सही जवाब बा होगा। अगला है कि दैनिक स्वास्थ्य परीक्षण, स्वास्थ्य परीक्षण का कौन सा चरण है? द्वितीय है, प्रथम है, तृतीय है, तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा, द्वितीय है। अगला कि भोजन को अन्य प्रणाली से गुजरने देने के लिए बंद होने वाली ढक्कन जैसी संरचना क्या है? तो ये जो संरचना है इसको बोलते हैं एपी, एपिग, एपिग्लोटिस, सही जवाब बा होगा, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि दाहिने फेफड़े में कितने लोब होते हैं? बहुत प्रमुख प्रश्न है, ध्यान रखेंगे। दाहिने फेफड़े में लोब की जो संख्या होती है वो होती है, द नंबर सही जवाब होगा, बताइए, तीन होती हैं। अगला है कि नाक के अंदर नाक के अंदर पतले बाल क्या हैं? तो नाक के अंदर जो पतले बाल होते हैं सभी के होते हैं, वो होता है सीलिया, सही जवाब होगा आ नंबर। अगला कि वॉइस बॉक्स के लिए चिकित्सा शब्द कौन सा है? तो वॉइस बॉक्स के लिए जो चिकित्सा शब्द है वो है स्वरयंत्र, सही जवाब होगा बा नंबर। अगला है कि पिंड पाइप के लिए चिकित्सा शब्द क्या है? तो पिंड पाइप के लिए जो चिकित्सा शब्द यूज किया गया है, ठीक है, ध्यान रखेंगे, ठीक है, पिंड पाइप के लिए चिकित्सा जो शब्द है वो है श्वास नली, जिससे आप लोग सांस लेते हैं। अगला प्रश्न है कि फेफड़ों में हवा को अंदर और बाहर लाने की क्रिया क्या कहलाती है? तो फेफड़ों में हवा को अंदर और बाहर लाने की जो प्रक्रिया है इन ऑप्शनों में से वो कहलाती है सांस लेना, ठीक है, क्योंकि आप सांस लेते हैं और छोड़ते हैं, लेते हैं छोड़ते हैं। अगला कि खांसी और घबराहट की विशेषता श्वास विकार है कौन सी? तो खांसी और घबराहट की विशेष विशेषता श्वास विकार है जो वो है इन ऑप्शनों में से ध्यान रखेंगे, वो है अस्थमा, सही जवाब बा होगा। अगला कि बच्चों में एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम कौन सा है? हालांकि इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन फिर भी जान लीजिए उत्तर द क्रूप। अगला प्रश्न है कि मानव शरीर जिस प्रणाली के बिना सांस नहीं ले सकता वह कौन सा है? तो मानव शरीर जिस प्रणाली के बिना सांस नहीं ले सकता इन ऑप्शनों में से वो कौन है आपको बताना है, ठीक है। सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा, वो है श्वसन और प्रणाली, सही जवाब बा होगा।
अगला प्रश्न प्रस्तुत है भैया कि श्वसन प्रणाली श्वास नली के फेफड़े और किस चीज़ से बनी होती है? तो ध्यान रखेंगे ये डायफ्राम से बनी होती है, फेफड़े और डायफ्राम से। सही जवाब इसका बा नंबर होगा। अगला कि जब आप हवा में सांस लेते हैं तो आप अपने फेफड़ों में ऑक्सीजन लाते हैं और बाहर क्या छोड़ते हैं? तो बाहर छोड़ते हैं कार्बन डाइऑक्साइड। सही जवाब आ होगा, ध्यान रखेंगे। ओके, अगला प्रश्न प्रस्तुत है भैया कि जब आप श्वास लेते हैं तो आपके फेफड़े फुलाए, फूलते हैं या फिर लेटनी हो जाएं या फिर गायब हो जाएं। तो जब आप सांस लेते हैं तो आपके फेफड़े जो हैं वो फूल जाने चाहिए, ठीक, फुलाएं। सही जवाब आ नंबर होगा। तो सांस ले तो फुलाएं तो बाहर आ नहीं जाते, ठीक है। अगला, फेफड़ों में हवा की छोटी थैली का क्या नाम है? तो फेफड़ों में हवा की जो छोटी थैली होती है उसको बोला जाता है एल्वियोली, ठीक है, एल्वियोली। सा नंबर सही जवाब होगा। अगला कि डॉट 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 फेफड़े के लिए अच्छा नहीं है कौन? तो इन ऑप्शनों में से जो फेफड़ों के लिए अच्छा नहीं है वो है धूम्रपान। सही जवाब सा होगा, ध्यान रखेंगे। चलिए अब बढ़ेंगे हम नेक्स्ट प्रश्न की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि श्वास नली को और भी क्या कहा जाता है? तो श्वास नली को ध्यान रखेंगे, कहा जाता है विंड पाइप। सही जवाब सा होगा। अगला है कि सेकेंडों सॉरी सड़सठ नंबर क्वेश्चन के फेफड़ों में बलगम और गंदगी को बाहर रखने वाले छोटे बाल क्या कहलाते हैं? ठीक है, तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर द, ठीक है, सीलिया कहलाते हैं। सीलिया नाक के अंदर जो बाल होते हैं उनको बोला जाता है। अगला है कि वॉइस बॉक्स को आ, किस रूप में जाना जाता है? तो ध्यान रखेंगे, तो वॉइस बॉक्स को जो है वो स्वरयंत्र के नाम पे जाना जाता है। सही जवाब इसका बा होगा। अगला कि जैसे ही आप सांस लेते हैं यह सिकुड़ता है, यह सिकुड़ता है और आपके फेफड़ों को हवा भरने के लिए जगह देता है, ठीक है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? ध्यान रखें, इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा, डायफ्राम, ठीक है। अगला कि जब आप सांस लेते हैं तो क्या होता है? तो ध्यान रखेंगे, जब आप सांस लेते हैं तो होता यह है कि जब आप सांस लेते हैं तो आपका डायफ्राम सिकुड़ जाता है और आपकी पसली फैल जाती है। तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो आपको बताना है कमेंट सेक्शन में। तो ध्यान रखेंगे, इसका जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ब होगा, हो जाएगा, ठीक है। जब आप सांस लेते हैं और उसके डायफ्राम सिकुड़ जाता है और आपकी पसली फैल जाती है, यही सही जवाब होगा। अगला है कि वायु आपके फेफड़ों में डॉट डॉट किसके माध्यम से प्रवेश करते हैं? तो वायु जो है फेफड़ों में जो प्रवाहित करते हैं, प्रवेश करते हैं, ये आप सभी अच्छे से जानते ही हैं, ठीक है। फिलहाल सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, ट्रिकेकिया के माध्यम से प्रवेश करती हैं। अगला है कि ब्रोनिंकियल ट्यूब क्या है? तो ब्रिंक, ठीक है, ब्रोनिंकियल जो ट्यूब है बोला जाता है, ध्यान रखेंगे किस चीज़ को बोला जाता है, कमेंट सेक्शन में बताइए, आप सभी को मालूम है तो। उत्तर का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, ठीक है, ब्रोंकियल ट्यूब आपके फेफड़ों के अंदर वायु मार्ग है। और अगला क्वेश्चन मैंने आपको नहीं बताया, छोड़ दिया गलती से। मनुष्य के पास कितने फेफड़े होते हैं आप सभी को मालूम है? तो ध्यान रखेंगे आज से, मनुष्य के पास जो फेफड़े होते हैं वो होते हैं दो, ठीक है। सही जवाब इसका हो जाएगा आ नंबर, ओके, आ नंबर। अगला क्वेश्चन है कि ध्यान रखेंगे कि कौन सी मांसपेशियाँ आपको सांस लेने और छोड़ने की अनुमति देती हैं। तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा, ठीक है, वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर दा, वही मांसपेशियाँ जो आपको सांस लेने और छोड़ने की अनुमति देती हैं वह डायफ्राम है। सही जवाब दा होगा, ध्यान रखेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है कि जो शरीर द्वारा संचित नहीं किया जा सकता वो कौन सा है इन ऑप्शनों में से? तो जो शरीर द्वारा संचित नहीं किया जा सकता इन ऑप्शनों में से वो है ऑक्सीजन के, सॉरी, ऑक्सीजन को शरीर द्वारा संग्रहित नहीं किया जा सकता, यही है शरीर द्वारा संचित नहीं किया जा सकता, ठीक है। द नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि जब आप सांस छोड़ते हैं, ठीक है, जब आप सांस छोड़ते हैं तो शरीर किस गैस से छुटकारा पाता है? तो ध्यान रखेंगे, जब आप सांस छोड़ते हैं तो शरीर जो है वो, जब आप सांस छोड़ते हैं तो आपके शरीर को कार्बन डाइऑक्साइड गैस से छुटकारा मिलता है, ठीक है। सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि जब आप सांस छोड़ते हैं तो आपके शरीर में ऑक्सीजन गैस से छुटकारा मिलता है, ठीक है। जब आप सांस छोड़ते हैं तो आपके शरीर को कार्बन डाइऑक्साइड गैस, गैस से छुटकारा मिलता है, ठीक है। कौन सा सही जवाब होगा आपको बताना है, ठीक है। और तो फिलहाल छिहत्तर नंबर जो प्रश्न इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है। जब आप सांस छोड़ते हैं तो आपके शरीर कार्बन डाइऑक्साइड गैस को छुटकारा मिलता है, इसलिए सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर, कमेंट सेक्शन में बताइए अगर मालूम है ज़रूर बताएं, ठीक है। ठीक है, छिहत्तर नंबर प्रश्न था, ठीक है। तो छिहत्तर का जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर होगा वो कौन सा, ब नंबर, ठीक है, यानी कि आ बाप दूसरा नंबर वाला, ठीक है। ये अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि एल, ठीक है, एल्वियोली क्या है? एल्वियोली जो है ध्यान रखेंगे, ये होता है फेफड़ों में छोटी सी थैली होती है जिनको एल्वियोली के नाम से जाना जाता है। नंबर सही जवाब होगा। बहुत बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला है कि धूम्रपान करने से कौन सा रोग हो जाता है इन ऑप्शनों से? तो धूम्रपान करने से आप सभी को मालूम है कि ए, ए, जो होता है वो वात स्फूर्ति होती है, सही जवाब, ठीक है, वात स्फूर्ति होती है, सही जवाब आ नंबर होगा, ध्यान रखेंगे। अगला कि लेटने से सांस लेने में तकलीफ होती है कब? तो लेटने से सा, सांस लेने में तक, तकलीफ यानी समस्या होती है आर्थोपोनिया में, सही जवाब दा होगा। इसके बारे में डिटेल में किसी अन्य वीडियो में जानेंगे, लेकिन इंपॉर्टेंट सही जवाब यही होगा। लेटने में जब सांस लेने में तकलीफ होती है तो आर्थोपोनिया होता है, तभी होती है। अगला है कि सीने में तेज़ दर्द, बुखार और उथली सांस किसके लक्षण हैं? तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा, ये वक्षीय दबाव कम हो जाता है, ये इसी का लक्षण है। तो आज की इस वीडियो में एक मिनट एक मिनट एक मिनट, हाँ, तो सीने में तेज़ दर्द, बुखार, उथली माँ, ठीक है, सांस, ये सब लक्षण हैं, ये हैं फुफ्फुस के, सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा, ठीक है। ओके, तो आज की इस वीडियो में बस इतने ही। हालांकि और भी क्वेश्चन है जो कि मैं पीडीएफ को पीडीएफ के तौर पे आपको दे दूंगा, वो भी एमसीक्यू टाइप के जो क्वेश्चन है इनको प्लस इसके आंसर के सहित मैं आपको दूंगा पूरी की पूरी पीडीएफ, ठीक है। और ये फर्स्ट यूनिट से जुड़े क्वेश्चन है थे। इसी तरह First Aid And Health में चार यूनिटों में डिवाइड है, तो आज की इस वीडियो में बस इतने ही क्वेश्चन। हालांकि पूरी की पूरी पीडीएफ जो है हम आपको Telegram व्हाट्सएप पे डाल देंगे विथ आंसर सहित, तो आप लोग डाउनलोड कर, करके तैयारी कर लीजिएगा। और जितने भी क्वेश्चन थे ये आपके फर्स्ट यूनिट से जुड़े थे। कौन सा यूनिट? फर्स्ट यूनिट। और फर्स्ट एड एंड हेल्थ के जो चार यूनिट में डिवाइड है पूरे क्वेश्चन, ये फर्स्ट यूनिट से जुड़े क्वेश्चन थे। आने वाली वीडियो में सेकेंड यूनिट से जुड़े क्वेश्चन बताएंगे, फिर थर्ड, फिर तरह फोर्थ, यानी चारों यूनिट हम आपको कवर करा देंगे। और बहुत ही हेल्पफुल और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि आपको तैयार कर लेना है और पीडीएफ आंसर सहित आपको मिल जाएगा। अन्य भी बहुत सारे महत्वपूर्ण प्रश्न हैं जो कि आपको Telegram व्हाट्सएप पे मिल जाएंगे, जो छात्र में मैसेज करेंगे उन्हीं को मिलेगा। बाकी मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ। जय हिंद। आपका अपना ही चैनल success2u है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।